राज्य की अत्याधुनेक पशुपालन डेरी विकास खेल और युवा कल्यान मंत्री सुनील केदार निकागी कलमेश्वर में नव निर्मित खेल परिसर अत्याधुनेक तकनीक और सुविधाओं का उपियोग कर विश्व इस्तर के एथलेट्यू से लैस होगा वे कलमेश्वर नगपरिशत एवं भूमी पूजन कारिक्रम के अंतरगरत विविन विकास कारियों के उद्खाटन के अफसर पर बोल रहे थे लगपक 46 करोड रुपए की लंबे समय से प्रतिक्षित पेजल परियोचना के लिए पहली बार कलमेश्वर शहर का शिलान्यास किया गया मंतरी सुनील केदार ने कहा कि इस योजना से अगले 25 से 30 साल तक कलमेश्वर शहर में पेजल की समस्या नहीं होगी इसी तरह प्रमुक सड़कों की कीमत 6 करोड रुपए, आंतरिक सड़कों की कीमत 6 करोड रुपए है इसी तरह मंतरी सुनील केदार ने बैडमिंटन कोट का उद्खाटन किया जो अंतराश्टिय मानकों के अनुसास सुसजित और निर्मित है अपने बयान में मंतरी सुनील के दार ने कहा मैं कलमेश्वश शहर के विकास के लिए प्रतिबद हूँ इससे शहर का विकास करना जनप्रतिनीधी का कर्तव्य है शहर में खेल परीसर के उद्खाटन समहरों में बोलती हुए मंतरी सुनील केदार ने कहा कि इस खेल परीसर का उप्योग कर कलमेश्वर शहर के युवाओं को अंतराश्टी इस्तर पर अपना खेल कौशल दिखाना चाहिए आज के युवाओं पीडी को खेलों में रुची विक्सित करने की जरूरत है खेल की भावना युवाओं में जीत की भूग पैदा करती है आतनों विश्वास पैदा करने में मदद करती है लेकिन सबसे महत्पून बात यहा है कि एक सामाजिक द्रश्टी कोन मंतरी सुनील के पैदार ने कहा कि आज देश और समाज को वास्तव में एक सामाजिक द्रश्टी कोन की जरूरत है जिलप परिशत की पूर्व उपाद्यक्ष मनुह कुंभरे पंचाय समीती की अध्यक्ष श्रवंदा भिंगारे उपाद्यक्ष जैश्री वाके नगर परिशत उपाद्यक् सचिन यादव नगर परिशत प्रमो को पंडागले सहित बड़ी संख्या में ग्रामिन मौजूद थे कैमरा परसन राजकुमा मोहण के साथ अभिशेक पांसी बीसे न्यूस नागपुर